गणपति बापा को laddu बहुत ही पसंद है तो थोड़े दिन पहले मैंने बनाए थे Churma ke laddu. अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां जाके देख सकते हो। और आज मैं बनाने जा रही हूँ motichur ke laddu। तो motichur ke laddu को आज मैंने मोदक का शेप दिया है। तो चलिए फटाफट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो motichur ke laddu बनाने के लिए यहाँ पे हमें सबसे पहले चाहिए बेसन। तो यहाँ पे मैं डिब्बा भर के ले, बेसन लेके आ गई हूँ, लेकिन हमें इतना सारा बेसन नहीं चाहिए, हमें सिर्फ चाहिए एक कप बेसन, क्योंकि एक कप बेसन से ही बहुत सारे laddu बन करके रेडी हो जाएंगे। तो चलिए यहाँ पे नाप करके मैंने एक कप बेसन लिया है। बेसन को हम थोड़ा सा दबा के भरेंगे, एकदम हल्का नहीं भरेंगे। अगर आपके पास इस तरह का मेजरिंग कप नहीं है तो आप कोई कटोरी का भी नाप ले सकते हो। तो चलिए एक कप बेसन मैंने डाल दिया है छन्नी में, और ये बेसन को हमें छान लेना है, क्योंकि बेसन को छानना बहुत ही ज़रूरी है। बेसन में एक भी लम्स नहीं रहना चाहिए, तो बेसन को हम छान लेंगे तो बेसन में एक भी लम्स नहीं रहेगा। चलिए अब मैंने जो जिस कप से मेज़र किया था बेसन को, उसी कप से मैंने पानी ले लिया है और वन थर्ड कप पानी मैंने निकाल लिया है। तो पौना कप जितना मैंने पानी लिया है। और अब बेसन के अंदर थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते जाएंगे और एक बैटर रेडी करेंगे। एकदम से सारा पानी ऐड नहीं कर देंगे, थोड़ा-थोड़ा ऐड करते जाएंगे और बैटर को इस तरह मिक्स करते जाएंगे तो लम्स भी नहीं रहेंगे और एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी का बैटर हमें मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने एकदम थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड किया है और इस तरह की फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का बैटर मैंने रेडी कर लिया है। तो आप देख सकते हो चम्मच एक ले लेनी है और इस तरह इसे चेक कर लेना है। तो ये देखिए लाइनें अच्छे से बन रही है और बैटर भी एक दूसरे के साथ मिक्स नहीं हो रहा है। तो इस तरह का बैटर हमें चाहिए, ना ज़्यादा गाढ़ा और ना ज़्यादा पतला, मीडियम कंसिस्टेंसी का बैटर हमें रेडी कर लेना है। और आपको मैं दिखाती हूँ कि पानी कितना बच गया है। तो वन थर्ड कप ये बच गया और ये देखिए ये जो कप में पानी है वो दो से तीन चम्मच जितना पानी है उतना पानी बच गया है। तो आपके सब, आपको समझ में आ गया होगा कि पानी हमें यहाँ पे कितना लेना है। हम एकदम छोटी बूंदी बना रहे हैं इसलिए इसका बैटर जो है थोड़ा सा पतला है। अगर आप मोटी वाली बूंदी बना रहे हो तो उसका मेज़रमेंट थोड़ा सा अलग होता है। चलिए बैटर हमारा एकदम रेडी है और अब कढ़ाई में रख देते हैं तेल गर्म होने के लिए। आप तेल की जगह घी भी ले सकते हो, लेकिन तेल से भी ये अच्छे ही बनते हैं। और अब हमें चाहिए इस तरह की एक पाइपिंग बैग। अगर आपके पास इस तरह की पाइपिंग बैग नहीं है तो इस तरह की दूध की जो, जो पाउच आती है वो तो आपके घर पे होगी। तो इस तरह की एक पाउच ले लेनी है और ये एक फनल ले लेना है और ये जो बैटर है उसके अंदर हमें भर लेना है। तो इस तरह इजीली हम और ये जो पाउच है दूध का उसके अंदर ये बैटर भर सकते हैं। चलिए बैटर मैंने भर लिया है और अब ये जो पाउच है उसे हमें ऊपर से अच्छे से सील कर लेना है। तो मैंने एक रबर बैंड ले लिया है और इस तरह उसे अच्छे से सील कर लिया है। तो एकदम टाइट हम इसे बांध लेंगे।
ताकि बैटर हमारा पीछे से निकल ना जाए। तो ये देखिए, पाउच हमारा एकदम रेडी है। चलिए अब इसमें एक छोटा सा होल कर लेते हैं। होल करने में थोड़ा सा हमें ध्यान रखना होगा, अगर थोड़ा सा भी बड़ा होल हो गया तो बूंदी हमारी बड़ी बड़ी बनेगी। तो आपने देखा कि मैंने कितना इसे कट किया है, एकदम थोड़ा सा ही हम इसे कट करेंगे एकदम ध्यान से। चलिए यहाँ पे तेल भी हमारा अच्छा खासा गर्म हो गया है। तेल को हमें मीडियम फ्लेम पे गर्म करना है और अच्छे से गर्म होने देना है। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है कि नहीं वो चेक करने के लिए सबसे पहले हम दो से तीन बूंद डालेंगे बैटर के तेल के अंदर। अगर बूंदी एकदम से ऊपर आ रही है तो समझ लेना है कि तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। अगर बूंदी को ऊपर आने में थोड़ी सी देर लगे तो तेल को थोड़ा सा और गर्म होने देंगे। और अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि बूंदी फटाफट से ऊपर आने लगी थी तो तेल हमारा एकदम परफेक्ट गर्म है। तो इसके अंदर मैंने इस तरह बूंदी को निकालना स्टार्ट कर दिया है। यहाँ पे हमें पाउच को ज़्यादा प्रेशर से नहीं दबाना है। अगर आप ज़्यादा प्रेशर दोगे तो भी बूंदी अच्छे से नहीं बनेगी। एकदम हल्के हाथों से इसे दबाएंगे और बैटर हमारा पतला है तो इजीली अपने आप ही बाहर आ जाएगा। थोड़ा सा प्रेस करोगे तो बाहर आ जाएगा। तो ये लीजिए, कढ़ाई में जितनी आए उतनी बूंदी हमें निकाल लेनी है और इस तरह कंची से हमें थोड़ा इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और आधे मिनट के बाद इसे हमें निकाल लेना है, क्योंकि आधे मिनट में ही ये बूंदी एकदम अच्छे से पककर रेडी हो जाएगी। तो ये देखिए, इस तरह का मैंने एक दाढ़िया ले लिया है और उसकी हेल्प से मैंने इसे निकाल लिया है। इस तरह से ये इजीली निकल जाती है। तो ये देखिए, आप देख सकते हो कि एकदम परफेक्ट गोल बूंदी हमारी बन करके रेडी है। गैस के फ्लेम को हमें मीडियम ही रखना है और इस तरह हमें सारी बूंदी रेडी कर लेनी है। ये प्रोसेस बहुत ही इजी है। देखकर आपको लग रहा होगा कि थोड़ा सा हार्ड है, लेकिन बहुत ही ईजी प्रोसेस है। इसे कोई भी बना सकता है। तो मार्केट से हम महंगे महंगे bundi ke laddu या फिर बूंदी लेके आते हैं और वो कैसे तेल में फ्राई की हुई होती है हमें नहीं पता होता है। तो इस तरह आप घर पे इजीली bundi ke laddu या फिर बूंदी भी बना सकते हो। यहाँ पर मैं बूंदी बना रही थी और जशोदा बहन आ गए, जो मेरे घर के काम में बहुत ही हेल्प करते हैं, और वो भी देखने लगे कि मैं बूंदी कैसे बनाती हूँ और उन्हें मैं सिखा रही थी कि इस तरह बनाना है, इस तरह इतना मेज़रमेंट लेना है। वो बोल रही थी कि वो कल ही bundi ke laddu लेके आए मार्केट से, बहुत ही महंगे मिले उनको। और ये देखिए, हमने एक कप बेसन से बहुत सारी बूंदी यहाँ पे रेडी कर ली है। तो मार्केट से अब नहीं लाएंगे, इसे हम घर पे ही बनाएंगे। तो ये देखिए, एकदम गोल बूंदी बनके हमारी एकदम रेडी है। कोई कोई नहीं बनी है गोल, लेकिन चलेगा, इतना तो चलता है, क्योंकि फर्स्ट टाइम है मेरा, ये फर्स्ट टाइम मैंने बनाया है। चलिए अब बूंदी हमारी एकदम रेडी है तो बना लेते हैं चाशनी। तो यहाँ पे चाशनी बनाने के लिए हमें चीनी चाहिए। चीनी हमें थ्री फोर्थ कप चाहिए, यानी कि पौना कप हमें चीनी चाहिए और आधा कप इसके अंदर हम डाल देंगे पानी। और चाशनी को हम पकने के लिए छोड़ देंगे। चाशनी का हमें तार बार कुछ नहीं बनाना है, चाशनी को हमें थोड़ा सा चिपचिपा होने तक ही पकाना है। चलिए चाशनी पक रही है, तब तक यहाँ पे पिस्ता को मैंने कट कर लिया है। तो ये ड्राई फ्रूट कटर से एकदम बारीक पतले पतले चिप्स निकलते हैं, तो मैंने इसे कट कर लिया है। आप चाहो तो इसके अंदर मगजतरी के बीज भी ऐड कर सकते हो। चलिए यहाँ पे चाशनी को देख लेते हैं। तो अब तक चीनी अच्छे से मेल्ट नहीं हुई है, चीनी मेल्ट हो जाए उसके बाद इस तरह हाथ में लेके हमें चेक कर लेना है। थोड़ी सी हमें चिपचिपी लगे तो गैस की फ्लेम को हमें ऑफ़ कर लेना है। तो चा चीनी मेल्ट होने के बाद दो से तीन मिनट ही हम इसे पकाएँगे और गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर लेंगे। और अब यहाँ पे मैंने ले लिया है ऑरेंज फ़ूड कलर, अगर आपके पास है तो ऐड कीजिए, वरना आप इसे स्किप भी कर सकते हो। और अगर आपके पास ऑरेंज फ़ूड कलर नहीं है, केसर है तो केसर के धागे भी इसके अंदर आप ऐड कर सकते हो, उससे भी कलर बहुत ही बढ़िया आएगा। तो यहाँ पे दो से तीन ड्रॉप मैंने फ़ूड कलर डाल दिया है, अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब बूंदी और पिस्ता डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा मिक्स करने के बाद आपको लगेगा कि चाशनी थोड़ी सी ज़्यादा हो गई है, लेकिन चाशनी को सोक करने में बूंदी को टाइम लगता है तो इसे हमें ढक कर 15 से 20 मिनट रख देना है और 15 से 20 मिनट के बाद इसके ऊपर डाल देंगे हम थोड़ा सा घी। दो से तीन चम्मच हम घी ऐड कर देंगे और उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। घी ऐड करने से बूंदी में बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है घी का तो घी आप ज़रूर ऐड करें। और आप यहाँ पे देख सकते हो कि बूंदी ने सारी जो चाशनी है उसे सोक कर लिया है और एकदम सॉफ्ट बन गई है। अगर आपको लगे कि आपकी बूंदी थोड़ी सी हार्ड रह गई है, थोड़ी सी चाशनी गाढ़ी हो गई थी तो बूंदी एक दूसरे के साथ चिपक गई है तो आप क्या करें, थोड़ा सा पानी उसके ऊपर छिड़क के फिर से उसे अच्छे से मिक्स कर लें तो आपकी बूंदी एकदम परफेक्ट रेडी हो जाएगी। और अब यहाँ पे मैंने ले लिया है एक मोदक का मोल्ड, क्योंकि आज मुझे बूंदी के मोदक बनाने थे तो मैंने मोल्ड ले लिया है। आप चाहो तो इसे laddu भी बना सकते हो। मोल्ड के अंदर हमें बूंदी को अच्छे से स्टफ़ करना है, एकदम दबा दबा के भरना है ताकि बूंदी मोदक का शेप ले ले। तो ये देखिए बूंदी मोदक एकदम रेडी है। आपको मैं एक laddu भी बना के दिखाती हूँ, laddu भी बहुत ही परफेक्ट बनेंगे। तो laddu बनाने के लिए यहाँ पे हमें थोड़ी सी बूंदी इस तरह हाथ में लेनी है और इस तरह इसे दबा के शेप दे देना है। तो ये देखिए laddu भी एकदम इजीली फटाफट से बन जाते हैं। तो आप यहाँ पर मनचाहा शेप इसे दे सकते हो, आप laddu बना सकते हो, मोदक बना सकते हो, बर्फ़ी भी बना सकते हो। थाली के अंदर इसे बिछाकर इसे स्क्वायर पीसेस में कट कर लेना है तो आप बूंदी की बर्फ़ी भी बना सकते हो। तो ये लीजिए मोदक हमारे एकदम अच्छे से रेडी है, बूंदी के मोदक। और आपको मैं यहाँ पे दिखाती हूँ कि एक कप बेसन से मैंने कितने सारे बूंदी के मोदक बना लिए हैं। तो आप आप देख सकते हो कि थाली तो भर गई है और ये जो पैन है उसमें भी मैंने बहुत सारे मोदक रख दिए हैं। तो सिर्फ एक कप बेसन से हमने इतने सारे बूंदी के मोदक बना लिए हैं। अगर आप मार्केट से लेने जाओगे तो ये बहुत ही महंगे मिलते हैं। तो आप अब इसे इजीली इस तरह घर पे भी बना सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो कि बूंदी हमारी कितनी रसीली बनी है, कितनी सॉफ्ट बनी है। इसे आप कोई भी शेप दे सकते हो। तो मोदक को तोड़ के मैंने laddu भी बना के आपको दिखाया है, तो ये एकदम इजीली फटाफट से परफेक्टली बन जाता है। तो आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, और अगर रेसिपी पसंद आई है तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करना। चलिए मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।